नेच्ट फोश्चन है स्टेटमेंट वन दे रखी है कि enक जो है hundreds हो नंबर qo को बिलॉंग करते हैं डिवी प्ल्स YN ॐ न जो है वो एक्स ps Y से डिवीजीवल है वो के एक natural इवर नंबर्स हैं तो हमें वत आना है कि कौन्सी स्टेटमेंट renew है पहले दूसरी या दोनों ही यह दोनों ही true नहीं है हांजी statement 1 में जब मैंने 1 put किया तो x 1 y 1 that is divisible y x minus 1 जब 2 put किया वो भी divisible था 3 put किया तो वो भी divisible था तो that means my statement 1 तो हो गई true अब 3rd, 2nd statement में जब मैं 1 put करूंगी तो वो x plus y 1 से तो divisible होगा लेकि 2 से नहीं होगा तो हमें पता चल गया, अब 3 से वो divisible है तो हमें पता चल गया कि statement 1 true है statement 2 true नहीं है So first option is our right option